गरीबों को सताना पाप। विष्णु पुराण में ऐसे कर्म को पाप माना गया है जिससे गरीबों को नुकसान हो। मसलन महँगाई के इस दौर में ऐसी वस्तुएँ भी अधिक महँगी हो गई हैं जो किसी के जीवन के लिए अनिवार्य हैं, जैसे दूध, फल, अनाज आदि। गरीबों को अधिक महँगा पड़ता है, इस वजह से यह उन्हें सताना हुआ और विष्णु पुराण में इसे पाप माना गया है। विष्णु पुराण के अनुसार गाय का दूध। हम जानते हैं कि गाय एक ऐसा पशु है जिसे माता की संज्ञा दी गई है। विष्णु पुराण में गाय के दूध को बेचना भी पाप माना गया है। अधार्मिक व्यक्ति से दूर रहे। जिस व्यक्ति का चरित्र ठीक नहीं होता वह अधार्मिक होता है, इसलिए ऐसे अधार्मिक व्यक्ति से किसी सज्जन व्यक्ति को दूर रहना चाहिए, क्योंकि ऐसा खराब चरित्र वाला व्यक्ति कुछ गड़बड़ करता है तो उसमें आपको भी परेशान होना पड़ सकता है। कलयुग के बारे में महर्षि पराशर ने विष्णु पुराण में यह भी कहा है कि कलयुग में मनुष्य को जरा सा पद और धन हो जाएगा तो वह उसमें ही अहंकार दिखाने लगेगा। लोगों में अल्प धन से ही अहंकार भर जाएगा और दूसरों को दबाने की कोशिश करेगा। लोगों में खुद को श्रेष्ठ बताने की होड़ रहेगी।